हालो गाइस वेलकम बैक डिश्टलर इसी और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ बहुत से इंट्रिस्टिंग से चीज आपने बहुत सार यूटूब चैनल देखे होंगे लेकिन आपने वेबसाइट बनाने के भी बहुत सारी तरीके देखे होंगे लेकिन आज के इस वीडियो में जो आप देखने वाले हो मुतलब काफी मज़दार चीज से चीज हैं आपको मुतलब लगेगा कि इतना अच्छा सा वेबसाइट कैसे हम इतना जल्दी बना सकते हैं So guys, चलिए start करते हो, start करने से पहले मैं आपको यह बताऊंगा कि अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो please subscribe कर ले ताकि आपको मेरे जो भी video आते हैं, जो भी मैं मैंने आप video डालता हूं, आपको सबसे पहले notification मिलेगा और आप उसको सबसे पहले देख पाऊगे तो guys start करते हैं, start करने से पहले मैं आपको ये बताओं कि मैंने अपने sub domain पे एक website बनाया हुआ है, मतलब wordpress install किया हुआ है और उसमें मैं आपको दिखाऊंगा बना करके, तो चलिए मैं start करता हूँ, सबसे पहले मेरा internet चल रहा है चलिए ठीक है digitalresi.com internet ss चलिए, अब यहाँ पी क्या गरेंगे, हम google में आते हैं और जो हमारा सब domain है, चलो उसको मैं type करता हूँ, live.digitalresi.com slash wp-admin, चलिए wp-admin में जाते हैं, और हम login करते हैं इसको, login करने के बाद हम उसके अंदर काफ़ी सी चाज़े कस्टोमाइज करेंगे, यहाँ पर मैंने डाला था, शायद live डाला था, live और password था live at the rate 123, चलिए, login करते हैं, login कर दिया मैंने, ठीक है, अब यह हमारा dashboard open हो जागा, guys, जैसा कि आप जानते हो WordPress में, तो इस तरह से ही हम करते हैं, सब कुछ, आप यदि localhost पे कांग पर रहे हैं, तो localhost में भी same तरीका है, लेकिन वहाँ पर थोगा सा different है, चलिए, इसको एक पर website देख लेते हैं कि कैसा है, यह देखी हमारा website अभी इस तरह का, ठीक है, जो फर्स्टाइम इस्टॉल करते हैं, तो यह default theme होता है, जो मतलब इस तरह का look होता हूँ, मैंने बस इसका नाम चेंज कर दिया practice और इसका tagline चेंज कर दिया, लाट तुड़े लिग टुमोगो, तो जो की paid theme है, लेकि मेरे पास available है, और आपके पास नहीं होगा, तो आप इस video के description में वो theme मैंने डाल दिया हुआ है, आप वहाँ से download कर सकते हो, चले मैं पहले उस theme को upload करता हूँ, theme में गया, theme में जाने के बाद आपको पता है कि यहाँ add new पे click करना होता है, add new पे click करने के ब करने के बाद जो हमारे पास theme है, desktop पे वो यह theme है, जिसका नाम है B theme, चले इसको मैंने select किया, open किया और install कर दिया, यह देखिए थोड़ा सा time लेगा install होने में, then उसके बाद इसको activate करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे कि कैसे करते हैं, चिक है, Guys, मैं एक चीज के लिए sorry मांगना चाहूँगा, बिकोज यहां से ना, यह जो theme थोड़ा complicated है, तो यहां से upload होने में थोड़ा time लग रहा है, तो मैं इसको क्या करूँगा, मैं यहां से upload नहीं करूँगा, और मैं C panel में जाता हूँ, अपने C panel में, सीधा वहां से upload कर दूँ click underscore HTML में, यहां पे ही होता है, यह हमारा था live यह वाला project था, चलिए यहां पे आया WP content के अंदर, और यहां पे themes के अंदर जाएंगे, और हम यहां पे सीधा हम upload कर देंगे, upload पे जाएंगे, upload पे जाने के बाद जो हमारा theme था, select file करेंगे, और हमारा जो theme था, यह भी theme था, start होगा, यहां पे लगवद 20.48 MB का हाई है, तो थोगा time लेगा, guys, इसके लिए sorry, so आप थोगा time wait कर सकता हो, मतलब, और मैं तो fastly दिखाऊंगा आपको, लेकिन आपको थोगा wait करना होगा, यदि आप local host में कर रहे तो तो कोई बात ही नहीं है, आप सीधा आप उस folder में डा यहां थोगा live server पर काम हो रहा है, तो मुझे थोगा time लेना होगा, मैं थोगी दिर के लिए भी लिए पाउज करता हूँ, Yes guys, हमारा यह 100% complete हो चुपा है, और हमने इस theme को अपने folder में डाल दिया हुआ है, अब मैं back to home जाओँगा, और उस folder में जाते हैं, यह देखिए हमारा B theme यहां पे zip folder आचुका, अब मुझे extract करना होगा इसको, यहां पे मैं right click करूँगा और इसको extract कर लोगा, चलिए extract कर ले यह देन वो file हमारा यह देखिए, बी theme यहां पे आचुका है, अब इस zip folder इसको मैं delete करना होगा, इसको कोई ज़रूरत ही नहीं है, अब हम जाएंगे यहां पे, जो हमारा यह था theme का option यहां इसको हम refresh करेंगे, तो यहां पे हमें B theme नचराएगा दोस्तों, यह देखिए B theme अब इसको हम activate करेंगे, activate पे click करके, चलिए activate पे click किया, यह activate भी हो चुका है, activate होने के बाद हम site को देखते हैं, visit site को जाएंगे, इसको new tab में उपर करेंगे, और यहां देखते हैं हमारा site किस तरह का देखता है, तो guys यह देखिए, इसको refresh करते हैं, हमारा जो site है कुछ ऐस इसा दिख रहा है, ठीक है, इस theme को upload करने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है, अब देखिए, मैं इसमें एक ऐसा जादू करने वाला हूँ, जो जादू है, यह theme का गमाल है, यह काफी अच्छा theme है, काफी costly है, जो मैंने आपको free of course share किया, इस video के description में जो link दिया, वहां से आ यहां पर B theme का option आगा, यह देख रहा है, अपरियेंस के अंदर B theme का option आगा, B theme pre-built website का option आगा, यहां पर click करते हैं, यहां पर click करने के बाद guys, आपको बहुत सारे pre-built website मिलेगे, यह देखिए, all में इतनी सारे हैं, basics हैं, entertainment से related websites हैं, creative websites हैं, blogs हैं, portfolio websites हैं, one page website है, top tag का website है, and other way है, तो guys हम, यहां से आपको एक simple सा website हम, कोई भी एक select करते हैं, और आपको हम दिखाते हैं website का लो, ठेक हैं, आपको मैं क्या दिखाऊं, मैं इसमें बहुत सारा है, तो सबसे पहले चीज दिखाऊं आपको, वो मैं बस कोई, अच्छा सा ढूंड गा हूं, इत उतना सारा website है, कोई भी select कर सकते हो, चलिए मैं example, क्या करूं, क्या करूं, चलो, किसी चरी लिकट मैं डूंड रहा हूं, मैं जो डूंड रहा हूं, तो रहा हूं, आया था भी, कहा गया, चलिए मैं इसको करता हूं, इस पे क्लिक किया मैंने, यहां पे आपको क्या करना, install पे क्लिक करना हूं, next, and install, यह देखें, install हो रहा है, install होते ही एक जादू हो रहा, हमें बना बना बेबसाइट मिल जागा, बस उसमें हम थोड़ा सा दिमांग लगांगे, थोड़ा सा इड करेंगे guys, जिसमें कोई coding की requirement नहीं होगी, और आप easy way में एक company के लिए, अपने लिए, या clients के लिए, किसी भी person के लिए, बेबसाइट अपना सकते हो, easy way में, और आप बस theme purchase करने होगे, आपको free का theme इस्तमाल मत किजिएगा, मैं आपको command कर रहा हूं, because free के theme में बहुत चार यह ऐसी coding होती है, जहां से आपकी site भी hack हो सकती है, तो चलिए, अब मैं क्या को हूँगा न, preview website पे click किया मैंने, यह देखिए, चलिए, इसको मैं cut करता हूं, और फिर से मैं website visit करता हूं, तेक है, यह देखिए website मैंने visit किया, और आपके सामने आ गया यह, be transfer, बना बनाया websites, guys, यह आप देख सकते हो, आपके सामने मैंने सब कुछ किया, theme install किया, and about, सब कुछ है, yes, how it works, contact us, सारे pages बन चुगा है, सब कुछ बन चुगा, everything, बस आपने अपने coding इसको changes करने, तो मैं फुरा install, revolution slider के click करके, slider इंस्टॉल कर लेता हूं, ताकि problem ना हो, चलिए, यह जो भी recommendation, यह जो भी recommendation कर रहा है, इसको मैं install करता हूं, ठेक है, इसके according, bulk action पे जाएंगे, install पे click करेंगे, apply कर देंगे, तो यह जितने भी plugin से install हो जाएंगे, यह इस theme में already plugin इंक्लूट था, तो यह खहरा है कि, इस plugin को install कर देनम और भी feature पोइट करेंगे, if you are not sure about servers thing, limits, please activate necessary plugin only, जोगी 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 plugins है, उसको install करने के लिए, चलिए, यह हमारा सब कुछ install हो चुका है, साइद activate भी हो चुका है, return to plugin installer पे click करेंगे, and activate करना मांग दिया है, तो हम सब को एक ही बार में activate करेंगे guys, आपको बता ही होगा, एक select all करने के बाद हम यहां bulk action पे जाएंगे, activate करेंगे, apply कर देंगे, यह plugin install हो जाएंगे, और activate भी हो जाएंगे, चलिए, यह activate होगा, यह activate भी हो चुका है, अब हम यहां पे theme पे जाएंगे, इसको refresh करते हैं, and home पे click करते हैं, ठीक है, home पे मैंने click किया, और यहां पे हमारा revolution slider error with alliance transfer not found आ रहा है, हम क्या करेंगे, guys, यहां पे edit paste करेंगे, ठीक है, edit paste पे click किया, और edit paste पे आने के बाद, आपको क्या करना होगा, नीचे scroll down करना होगा, पहले paste पे जाते हैं, ठीक है, all paste पे गया, और home पे click किया, home पे यहां पे edit पे click करने के बाद, जो हमारा screen आएगा, कुछ ऐसा आएगा, जो आप यहां पे देख रहे हो, यह देखिए, अब इसको scroll करेंगे, scroll करते-करते, आपको आना है, दीचे, और भी नीचे, और भी नीचे, और यहां परिकिया है, select पे click करने, revolution slider select पे, और यह browsing चली रहा था, मैं नीचे आगया था, इसलिए यह दिख से यहां आगया है, यहां पे click करेंगे, हमारे पास कोई भी slider नहीं है, कोई भी slider नहीं है, हमें slider बनाना होगा, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, चली वैसे मैं आपको यह दिखाता हूँ, slider बनाने में थोगा time लेगा, फिल हाल आप यह देख सकते हो, यह आपका बना बनाया website तयार है यहां पे, इसमें आप changes कर सकते हो, कैसे कर सकते हो, वो मैं आपको बदाता हूँ, और यह guys responsive है, फुली responsive website है, आप देख सकते हो, यहां पर यह देखिए responsive है, पूरी तरह responsive website है, ठीक है, यह देखिए responsive है, चली slider हम एक बना ही ले या क्या गरें, हमारे बास slider तो शायद नहीं था, इसलिए, एक सकेंट, यस गाइस, तो हम थोड़ी देर के लिए रुके हुए थे, हम यह फाइल रहते है, जो हमारे पास already है, तो उसके लिए slider इंस्टॉल करने के लिए, आपको जाना होगा, evolution slider पे, यहां पर slider evolution पे क्लिक किया, और क्लिक करने के बाद, आपको यहां import slider पे जाना होग यह तो transfer, कहां गया transfer, ट्रांसफर यह रहा, आपको ओपन करेंगे इसको, then import slider करेंगे, यह हमारा slider import हो रहा है, तो आप देख सकते हो, कि इतना easy method है, यह देखिए हमारा slider मी import हो गया, and उसके बाद हम एक बारी space को refresh करके देखते हैं, देखते हैं कि slider यहां पे आया या नी आया, so slider आ चुगा है guys, यह हमारा वेबसाइट सा, and you can see here your slider is present, so, आप slider में भी changes कर सकते हो, बहुत सारी चीज़े हैं जो आप खुद से changes कर सकते हो, यह देखिए बना बनाया वेबसाइट आपको मैंने दिया, बस इतने कम time में, इसको जैंदी manage करना है, तो आप हर एक चीज़ manage कर सकते हो, जैसे slider manage करना, overlapping status п taxi option पर आया, यहां पर आने के पाद स्पर क्लिक किया, and इसको हम क्या कर सकते हैं, initial edit कर सकते हैं, और आप देख सकते हो, नीचे यहाहार यहां पर कुछ की changes कर सकते हैं, अब याँ पे हम लिख सकते हैं anything you want like अब लिखेंगे याँ पे digital रिशी yes digital रिशी आ गया digital रिशी आ गया अब याँ आप लिखेंगे learn to delete more आज पड़ो कल पड़ाओ learn today तूदे एंड लीड तूमॉरो चीग है सही है ना चलिए यह चीज मैंने कर दिया इसको मैं सेफ कर दूँगा सेफ करने के बाद इस पेस को मैं अपने साइट को रही सकता हूं यह तेकिये गायंगे यह तेकिये इमैजस भी चैंज कर सकते हूं इसका जो साइज शाइज का इमैस लेलो यह चोटा लेना चोटा लेलो कोई दिक्कत नीं है no problem So everything can be changed by you. If you want to change phone number, then you can change. मतलब सब कुछ कर सकते हो भाई मेरे, यहां से सब कुछ बना सकते हो. So guys, यह सारी चीजे मैंने आपको बताई ही, आपको करना ही होगा कि इसको प्रैक्टिस करना हो. प्रैक्रिस करने के लिए मैंने आपको एक फैसलिटी प्रोवाइड की हुई है, कि यह जो B theme है. इस theme को मैंने इस वीडियो के description में JIP folder में डाल दिया. आप वहां से इसको इसको इस्टॉल कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो. और दूसरी बात यह हैं कि slider वगेरर सारा कुछ आपको मैं यह slider पोई करूँगा दूसरा slider आपको चाहिए तो वह भी मैं कर तूंगा next video में यदि आपकी requirement हो तो तो आप comment box में लिख सकते हो क्या क्या चाहिए आपको किस चीज के ओपर video चाहिए कैसा video चाहिए वह मैं totally आपको अपको पताऊंगा आपको सिखाने के लिए यहां पया मौ हो अब WordPress से ठालेट बोई भी बी जाए कैसा न को यह बहुत पोपल्म हो एंट आपको को आपकोपलम हो एंट आपको आपको नियार रिलेट से भी मिया दिद मोड़ित टे यहां आपको तो नह स्राक आपको आपको प्रावलम नहीं है, मैं सिखाने के लिए बैठाओं, लेकिन एक चीज, इस वीडियो को इतना सेर करो कि मेरे जैसे हजारो बंदे पैदा हो जाए, एक दिन के अंदर वेप्साइट मना के देदे, अपना काम खुद कर ले, क्यों जाएंगे कंपनी के पास, या क्यों पैसे बे तोफ्रेस, मेरा मोटीव यह है की आप काबिल मनो और हाग मनो और अपना काम खुच से परो So, यहां से आप वेप्साइट बनाना सीख सकते हो, इस एको सब्सक्राइब करना दो चैनल और चैनल को इतना मेरे बिल्वी होगे एक इसे भी आए बीठी आड बनारी आरि आने ये पहला चैनल बना आं सो दिरेदी एए एमाइस्में ढोली बिरेदी इपोट मों गी ये एदेन I can work with you and make a perfect video for you so you have to comment on this channel you have to fill this channel with your friends and you और भी चीज़े हैं, यदि आपको वेबसाइट बनवाना हो, मुवाइल एब बनवाना हो, मतलब software के गाड़ी कोई की काम हो, तो आप मेरे से contact कर सकते हो, वही नमबर है, वही सब कुछ है, या comment दिख सकते हो, तो बस यही है, आपके लिए इतना ही आज के वीडियो में, कोई प्राब्लम हो, तो comment करो, पताओ मुझे, मैं उसके वीडियो बनाओंगा, plugins, themes, everything, so thank you, thank you so much.